So well guys, this is Tarun sonkar और स्वागत है आप लोग का फिर से हमारे नए यूट्यूब चैनल डिसिप्लिन ट्रेडर पे। तो गाइस आज हम समझने वाले हैं कि क्या हम volume के बेसिस पे intraday trading कर सकते हैं। जैसे कि आपने मेरा प्रीवियस वीडियो देखा होगा, उसमें मैंने ऑप्शन चेन से रिलेटेड एक वीडियोस बनाया है। उसमें हमारा जो प्राइस है वो कहीं ना कहीं ओपन इंटरेस्ट और volume को फॉलो कर रहा है, यानी कि हमारा ओपन इंटरेस्ट और volume बढ़ रहा है तो हमारा प्राइस भी बढ़ रहा है, और अगर हमारा ओपन इंटरेस्ट और volume नीचे गिर रहा है तो हमारा प्राइस भी नीचे गिर रहा है। तो उसी प्रकार से क्या intraday trading में भी हमारा प्राइस जो है volume को फॉलो करता है कि नहीं करता, वो हम देखने वाले हैं, डिटेल में देखने वाले हैं और हम एग्जाम्पल के साथ देखने वाले हैं ताकि आपके अंदर कोई भी कंफ्यूजन ना रहे। देखिए गाइस, जो बिगिनर होता है उसका जो चार्ट है कुछ इस प्रकार का दिखता है। ये मैंने volume का इंडिकेटर लगाया हुआ है आप लोग को समझाने के लिए। तो चलिए मैं इसको रिमूव कर देता हूँ। अब देखिए इस टाइप का आप लोग का चार्ट दिखता है, इस टाइप से मेरा भी चार्ट दिखता है। अगर आपको दो से तीन साल हुआ होगा मार्केट में आए तो अभी आप चार्ट को पढ़ नहीं पा रहे होगे। अभी आप जो है बहुत सारे इंडिकेटर यूज़ करते होगे या तो कोई पैटर्न यूज़ करते होगे, जैसे हमारा trend line, demand and supply, chart pattern, ये सब आप यूज़ करते होगे, या तो आप कैंडल स्टिक पैटर्न यूज़ करते होगे, आप कैंडल को देख के अपना पोजीशन बनाते होगे। लेकिन देखिए गाइस, ये सब चीज़ में ट्रेडिंग करने के लिए आपके पास काफ़ी एक्सपीरियंस होना चाहिए और आपके पास प्रॉपर एक टूल होना चाहिए, तब जो है आप ये सारा चीज़ अप्लाई करके एक प्रॉफिटेबल ट्रेडर बन सकते हैं। और अगर आपके पास ये चीज़ें नहीं हैं तो भी आप volume को देख के अपना पोजीशन बना सकते हैं। ठीक है गाइस, तो वीडियो जो है काफ़ी यूज़फुल होने वाला है। वीडियो आपको अंत तक देखना है और मैं जो जो चीज़ें बता रहा हूँ उसको आपको ध्यान से सुनना है, देखना है, समझना है और उसको मार्केट पे यूटिलाइज करना है। और वीडियो अंत तक देखने के बाद आपको क्या करना है, हमारा टेलीग्राम चैनल है उसको ज्वाइन करना है। वहाँ आपको एक एक्सेल शीट मिलेगा पेपर ट्रेडिंग का। ये जो चीज़ है आप समझ जाओगे, उसके बाद आपको पेपर पे ट्रेडिंग करना है। हमारे एक्सेल शीट को आपको प्रिंट आउट निकलवाना है और उसी पे आपको अपना एक्यूरेसी लाना है। अप्रॉक्स आपको एक्यूरेसी लाना है सिक्सटी टू एट्टी परसेंट का। अगर आप इतना एक्यूरेसी ला लिए तो आपको स्टॉक मार्केट पे आना है और आपको अपना फंड ऐड करके ट्रेडिंग करना है। और सिक्सटी टू एट्टी परसेंट एक्यूरेसी लाने से पहले आपको स्टॉक मार्केट पे आना नहीं है। पहले आप पेपर पे एक्यूरेसी लाइए सिक्सटी टू एट्टी परसेंट, then आप स्टॉक मार्केट में आकर के ट्रेडिंग कर सकते हैं और डेफिनेटली आप एक प्रॉफिटेबल ट्रेडर बन जाएंगे।
ठीक है, तो चलिए अब हम शुरू करते हैं आज का टॉपिक। तो मैंने जो इंडिकेटर रिमूव किया था उसको मैं वापस से ऐड कर देता हूँ। जो इंडिकेटर है उसका जो नाम है वो है volume, ठीक है, volume इंडिकेटर है। कुछ नहीं करना है, सिंपली आपको volume को क्लिक करना है। ये आ गया हमारा volume, ठीक है गाइस। अब देखते हैं कि क्या वाकई में हमारा प्राइस जो है या हमारा कैंडल जो है volume को फॉलो करता है। तो ये देखिए एक बड़ा सा कैंडल रेड कैंडल बना है, तो एक बड़ा सा यहाँ रेड कैंडल बना है। ये रेड कैंडल बना जिसके कारण हमारा प्राइस जो है नीचे गिरा, और ये ग्रीन कैंडल बना जिसके कारण हमारा प्राइस जो है ऊपर गया, ठीक है। ये बड़ा सा ग्रीन कैंडल बना है, तो देखिए बड़ा सा इधर ग्रीन कैंडल बना है, तो कहीं ना कहीं हमारा प्राइस जो है volume को फॉलो कर रहा है। तो चलिए गाइस हम थोड़ा सा देख लेते हैं कि अगर हमारा volume ऊपर जाएगा तो हमारा प्राइस ऊपर जाएगा कि नीचे जाएगा, ये हम देखेंगे। और हम उसमें ट्रेड क्या लेंगे, हम उसमें बाइंग का पोजीशन बनाएंगे कि सेलिंग का पोजीशन बनाएंगे। उसके बाद हम अपने चार्ट पे वापस से जाएंगे और चीज़ों को सीखेंगे। तो अगर हमारा volume जो है इंक्रीज होता है तो हमारा प्राइस भी इंक्रीज होगा, तो हम यहाँ अपना बाइंग का पोजीशन बनाएंगे। ये पहला कंडीशन हो गया। अगर हमारा volume डिक्रीज होता है तो हमारा प्राइस भी डिक्रीज होगा, तो हम यहाँ अपना सेलिंग का पोजीशन बनाएंगे। अब तीसरा कंडीशन देखिए, अगर हमारा volume इंक्रीज होता है और अगर हमारा प्राइस जो है नीचे जा रहा है तो ये कुछ टाइम के बाद ऊपर चले जाएगा और आपको क्या करना है, बाइंग का पोजीशन बनाना है। गाइस अक्सर आपने मार्केट में ऐसा देखा होगा हमारा प्राइस जो है नीचे गिरते रहता है और अचानक से ऊपर चले जाता है। तो ये अचानक से ऊपर क्यों जा रहा है? क्योंकि हमारा volume जो है ऊपर जा रहा है। तो आपको प्रॉपर volume को देखना है गाइस। तो चलिए अब हम चौथा कंडीशन देख लेते हैं। चौथा कंडीशन हमारा ये है कि अगर हमारा volume नीचे जा रहा है और अगर हमारा प्राइस जो है ऊपर जा रहा है तो ये कुछ टाइम के बाद नीचे गिरेगा। अब नीचे क्यों गिरेगा? क्योंकि हमारा volume जो है नीचे गिर रहा है। तो यहाँ आप क्या करोगे, सेलिंग का पोजीशन बनाओगे। आपने कई बार मार्केट में ऐसा देखा होगा कि हमारा प्राइस जो है कंटिन्यू ऊपर जाते रहता है और अचानक से क्रैश कर जाता है। तो ये क्रैश क्यों करता है? volume के कारण।
क्लियर है? अब वापस से चार्ट पे पहुंचते हैं और चीजों को हम समझते हैं, ठीक है। तो यहां देखिए हमारा यहां क्या हो रहा है, volume जो है इंक्रीज हो रहा है, तो जिसके कारण हमारा प्राइस जो है इंक्रीज हो रहा है, ठीक है। और देखिए, देखिए यहां से हमारा प्राइस जो है नीचे गिर रहा है, तो ये बड़ा सा एक कैंडल बनाया, उसके बाद कंटिन्यू कंटिन्यू देखिए इधर बड़ा बड़ा रेड कैंडल बन रहा है, जिसके कारण ऊपर में प्राइस में भी बड़ा बड़ा रेड कैंडल बन रहा है और हमारा प्राइस जो है नीचे गिर रहा है। अब पहले आप ये समझ लीजिए कि ये volume किससे बनता है। volume जो है हमारे एक्टिविटी के कारण बनता है। अगर बायर और सेलर का इस पर्टिकुलर एक कैंडल बनाने के बीच में लड़ाई हो रहा है, बायर चाह रहा है कि इस कैंडल को ऊपर ले जाना और सेलर चाह रहा है इस कैंडल को नीचे ले जाना, तो जो जीतता है उसी की तरफ हमारा मार्केट जो है अपना मोमेंट करता है। अगर इस कैंडल पे अगर बायर जीत जाते तो भाव हमारा ऊपर जाता, और अगर इस कैंडल पे हमारे सेलर जीत जाते, जैसा कि अभी हमारा सेलर जीता हुआ है, जिसके कारण हमारा कैंडल जो है नीचे गिरा हुआ है। वापस देखिए इधर ये बड़ा कैंडल आया, तीन चार बड़ा कैंडल बना है, जिसके कारण हमारा मार्केट जो है कंटिन्यू ऊपर जा रहा है। यहाँ बायर और सेलर का लड़ाई हुआ है और यहाँ हाई बायर आ गए, सेलर ने अपना हार मान लिया, जिसके कारण एक बड़ा कैंडल बन गया, तो जिसके कारण हमारा प्राइस में भी दिखा कि इस पर्टिकुलर कैंडल पे हमारे बायर ज़्यादा है, जिसके कारण सेलर हार मान रहे हैं और हमारा भाव जो है ऊपर जा रहा है। तो कहीं ना कहीं हमारा प्राइस जो है volume को फॉलो करता है। तो volume जो है बेसिकली बायर और सेलर के एक्टिविटी के कारण बनता है और volume के थ्रू आप अपना पोजीशन बना सकते हो। ठीक है गाइस, आप लोग को समझ आ गया होगा कि अगर आपको चार्ट का नॉलेज नहीं है, इंडिकेटर का नॉलेज नहीं है, तो भी आप अपना यहाँ पोजीशन बना सकते हो। लेकिन गाइस मैं नहीं मानता कि सिर्फ आप volume के बेसिस पे अपना पोजीशन बना सकते हो। कई बार क्या होता है, अचानक से कुछ बैड न्यूज़ आ जाता है, कुछ गुड न्यूज़ आ जाता है, जिसके कारण मार्केट में हाई volume आ जाता है, हाई बायर आ जाते हैं, हाई सेलर आ जाते हैं और मार्केट वहीं से पलट जाता है। तो कहीं ना कहीं आपको न्यूज़ भी देखना होता है, ठीक है। आप सिर्फ volume के बेसिस पे ट्रेडिंग नहीं कर सकते गाइस। इसका जो एक्यूरेसी आएगा वो 60% का आएगा, 20% एक्यूरेसी न्यूज़ से आएगा और 20% एक्यूरेसी आपका चार्ट से आएगा। तो ये चीज़ें भी सीखना आपको बहुत ज़्यादा ज़रूरी है।
और आप अगर as a career, as a business बनाना चाहते हैं स्टॉक मार्केट को, तो ये सारा चीज़ का नॉलेज आपको चाहिए ही चाहिए। ठीक है गाइस, तो होप करता हूँ गाइस आपको समझ आ गया होगा चीज़ें। सिक्सटी परसेंट एक्यूरेसी जाता है, सिर्फ आप volume देख के अपना पोजीशन बना सकते हो। अगर आपको अपना एक्यूरेसी और अच्छा लाना है तो आप जो है यहाँ चार्ट और न्यूज़ के बेसिस पे ट्रेडिंग करके अपना एक्यूरेसी लगभग 95 टू 99% तक ले जा सकते हो। ठीक है, और कुछ भी क्वेरीज होगी, कुछ भी दिक्कत होगा, कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा, मैं हर एक कमेंट का रिप्लाई करता हूँ। और तो ठीक है गाइस, मैं ये टॉपिक क्लोज करता हूँ। बाय, नए वीडियो पे मिलते हैं।